Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Upstox में आप OFS apply कैसे करेंगे। ठीक है, OFS का फुल फॉर्म आपको पता है, ऑफर फॉर सेल। कैसे आप यूज़ करेंगे Upstox में वो हम आपको पूरा डिटेल में बताएंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप Stock market ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग में आपको ये पता करना है कहाँ पे आपको बाई करना है, कहाँ पे आपको सेल करना है, तो हम आपकी हेल्प करेंगे। सिंपल आप हमारा ये WhatsApp Channel फॉलो करेगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम Upstox ओपन कर लेंगे। Upstox में अगर आपने अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम अकाउंट पे क्लिक करेंगे, then हम क्लिक करेंगे प्रोफाइल पे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद my account पे क्लिक करिए, then profile पे क्लिक करिए। यहाँ पे आने के बाद हम क्लिक करेंगे एक्शंस पे। ठीक है, एंड यहाँ पे हम क्लिक करेंगे कॉर्पोरेट एक्शंस, और यहाँ पे हमें देखने को मिलता है OFS। ठीक है, there are no open orders at this time. फिलहाल मेरा ओपन ऑर्डर कोई भी नहीं है, बट कोई बात नहीं, मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो सिंपल आप इस पेज में आएंगे। ठीक है, OFS में मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे OFS में क्लिक करने के बाद में जो भी आपका ओपन ऑर्डर रहेगा आपको यहाँ पे शो करेगा। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे ओपन ऑर्डर कुछ हमारा शो कर रहा है यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे ओपन ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद में जिसमें भी मुझे OFS करना है, जैसे कि मैं इस NMDC L limited में मैं यहाँ पे जो है OFS करना चाहता हूँ, तो सिंपल मैंने इस पर क्लिक किया, बिट क्वांटिटी मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, then indicate price मैं यहाँ पे कर लेता हूँ, या फिर मार्केट ऑर्डर भी आप लोग कर सकते हैं। Then apply पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, अप्लाई पे आपको क्लिक करेंगे, कंफर्म एंड अप्लाई पे आपको क्लिक करना पड़ेगा यहाँ पे। ठीक है, then order will be confirm आपका हो जाएगा, OFS application complete आपकी हो जाएगी। Then corporate action में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं OFS में कि फिलहाल यहाँ पे आपका पेंडिंग शो करेगा, बट एक टाइम के बाद में आपका वो एक्सक्यूट हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे रिलायंस का हमारा एक्सक्यूट हो चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग OFS apply कर सकते हैं on Upstox. So topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।